नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bihar university मुजफ्फरपुर के तमाम छोटे बड़े अपडेट को लेकर के। तो आज के इस वीडियो को जो है पूरा शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, आपके लिए ये वीडियो महत्वपूर्ण हो सकती है जो भी यूजी का परीक्षा देने वाले हैं या फिर यूजी में एडमिशन लेने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं यूजी 2024 से 28 सेशन में बीए बीएससी बीकॉम में जो है कल यानी कि 27 तारीख को जो है आखिरी spot admission का डेट है। तो जो भी स्टूडेंट spot admission कराना चाहते हैं कल जो है किसी भी कॉलेज में जा कर के spot admission ले ले। यूएमआईएस पोर्टल जो है कल तक जो है खुला रहेगा, उसके बाद जो है अब कोई भी तिथि spot admission के लिए शायद ना बढ़ाई जाए। तो जो भी स्टूडेंट ने अभी तक एडमिशन कहीं भी किसी भी विश्वविद्यालय में नहीं लिया है तो बिहार विश्वविद्यालय के किसी भी कॉलेज में ले सकते हैं ऑनलाइन आवेदन करने के बाद। इसके बाद जो है बहुत सारे स्टूडेंट का लगातार सवाल ये आ रहा है कि सर 2022 से 25 सेशन का पार्ट टू का रिजल्ट कब तक के जारी किया जा सकता है। तो देखिए, पार्ट टू की कॉपी चेकिंग हाल फिलहाल में जो है शुरू हुई थी जून के महीने में। अभी जो है कॉपी चेकिंग की कार्य चल ही रही है। उस बीच जो है अभी यूजी सेकेंड सेमेस्टर का परीक्षा भी चल रहा है, जिसमें कि 2023 से 27 सेशन वाले बीए बीएससी बीकॉम के स्टूडेंट शामिल होकर परीक्षा दे रहे हैं। तो जो रिजल्ट है वो अभी कहा जा रहा है कि कॉमर्स का रिजल्ट शायद पहले आ जाए और उसके बाद बीए फिर बीएससी का रिजल्ट जो है कुछ कुछ सब्जेक्ट का आ जाएगा। बताया जा रहा है ऐसा कि 10 अगस्त तक मे बी जो है कॉमर्स का रिजल्ट जारी किया जा पहले, ठीक है, उसके बाद जो है बीए बीएससी का भी उसी बीच जो है कुछ सब्जेक्ट का जारी कर दिया जाए। जो भी अपडेट होगा आगे हम आप सभी को जो है वीडियो बना करके बताते रहेंगे इसी प्रकार से। तो हमारे साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। साथ ही हमारे WhatsApp चैनल और Telegram Channel को ज्वाइन करना ना भूलें। Telegram Channel WhatsApp चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, as well as comment box में जो है हमारे WhatsApp चैनल का भी लिंक है, वहाँ से आप जो है WhatsApp चैनल को ज्वाइन कर ले। इसके बाद अगर हम बात करें टीडीसी part 3 एग्जामिनेशन 2021 से 24 सेशन के स्टूडेंट के लिए, तो आप सभी का परीक्षा जो है हो सकता है 19 अगस्त के बाद से शुरू हो जाए। आपका जो परीक्षा कार्यक्रम है बोला गया था इसी हफ्ते जारी होगा, लेकिन अभी तक के परीक्षा कार्यक्रम को लेकर के कोई भी खबरें नहीं है। तो मैं अब यही अनुमान लगा रहा हूँ कि अगस्त के फर्स्ट वीक में यानी कि अगले हफ्ते में जो है आप लोग का परीक्षा कार्यक्रम कहीं देखने को मिले, या फिर जो है सेकेंड सेमेस्टर का एग्जामिनेशन जैसे ही 7 तारीख को खत्म हो जाएगा उसके बाद जो परीक्षा कार्यक्रम जारी किया जाएगा। परीक्षा part 3 की पहले होगी, स्पेशल परीक्षा से पहले, यानी जो पार्ट 1 स्पेशल परीक्षा 2022 से 25 का होना था उससे पहले जो है part 3 की जो है रेगुलर वालों की परीक्षा ले ली जाएगी, उसके बाद ही कोई स्पेशल एग्जामिनेशन या कोई भी एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा। 2021 से 24 सेशन की छात्राओं को पहली बात की बड़ा झटका लगा है। अभी स्नातक में जो 50,000 की राशि उनको मिल जाती, इस बार आवेदन उनका हो जाता, वो आवेदन अब जो है सीधे अगले साल होगा। कारण ये है कि रिजल्ट उनका अभी आया नहीं, परीक्षा अभी हुआ नहीं, तो इसकी वजह से उनको एक साल अभी इसके बाद से इंतज़ार करना होगा। उसके बाद ही उनको 50,000 की ग्रेजुएशन पास आउट होने पे scholarship का अमाउंट जो मिलता है वो मिलेगा, ठीक है। बाकी जो स्टूडेंट्स हैं वो अपनी पढ़ाइयाँ करते रहिए। आपका परीक्षा जैसा मैंने बोला 19 अगस्त यानी रक्षाबंधन के बाद से जो शुरू हो सकता है। फॉर्म भरने के लिए एक लास्ट डेट पाँच सौ रुपये विलंब शुल्क के साथ निकाला जा सकता है, ये भी जो है बताया गया है।
अभी देखिए कंफर्म नहीं बोल सकते कि फॉर्म भरवाया ही जाएगा, लेकिन अगर स्टूडेंट की जो है मांग रहेगी, कॉलेज की तरफ से रिक्वेस्ट यूनिवर्सिटी को जाएगा कि part 3 का फॉर्म भरने का एक और डेट दिया जाए, तो फिर एक और डेट दिया जाएगा जिसमें कि आप सभी जो अपना फॉर्म भर सकते हैं, जो भी स्टूडेंट का छूट गया होगा। ठीक है, अभी परीक्षा कार्यक्रम आएगा तो हम आपको जो अपडेट करके बताएंगे। साथ ही अपने सब्जेक्ट का जो question bank, guess paper purchase कर सकते हैं, हमारे वेबसाइट का लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है वहाँ से आप लोग डायरेक्ट जा करके जो है अपने सब्जेक्ट का guess paper question bank purchase कर सकते हैं। ClickToday जो है कूपन कोड रहेगा, कैपिटल में ClickToday लिखिएगा जिससे कि कूपन डिस्काउंट आपको लग जाए। उसके बाद जो अमाउंट रहेगा वो आपको पेमेंट करना रहेगा। पीडीएफ फॉर्मेट में आपके मेल पे जो है क्वेश्चन बैंक Guess पेपर जो है चला जाएगा। या फिर अगर WhatsApp के माध्यम से आप परचेस करना चाहते हैं तो नंबर है six two zero two one one seven five nine eight, इसके ऊपर जो है मैसेज करके VVI question as well as question bank भी आप जो है परचेस कर सकते हैं। इसके लिए कुछ नॉमिनल चार्जेस आपको पे करने पड़ेंगे। तो आज की वीडियो में यही रिपोर्ट्स थी, जो भी अपडेट थी हमने आपको बता दिया। अगर आपके कुछ सवाल या सुझाव हो तो नीचे comment करना ना भूले, वीडियो को लाइक करना ना भूले। फिर मिलते हैं आपसे इसे अगले वीडियो में। परीक्षा आपकी अगले महीने ही होगी। धन्यवाद।